नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9 news. Corona virus से तो अब सब कोई वाकिफ हो गया होगा कि आखिरकार ये क्या वायरस है, किस वजह से होता है। कोरोना वायरस वही है चीन में, चीन के एक जगह पर हुआ है, वहाँ पर लगभग नॉनवेज खाने से और कुछ ऐसी चीज़ों खाने से हुआ है जिससे ये वायरस फैलता जा रहा है। उसके बाद जुकाम होना या सर दर्द होना जैसे लक्षण देखे जाते हैं और सबसे यही हिदायत दी जाती है कि आप अभी सतर्कता रखें और जिन चीज़ों की परहेज किया जाता है और अभी नॉनवेज ना खाएं और जिनको वायरस है या कहीं भी आप जा रहे हैं मास्क लगा के रखें, क्योंकि अपनी सेफ्टी अपने हाथों होती है। और चीन से भी जितने लोगों को वायरस हुआ है वहाँ भी इलाज चल रहा है, लेकिन लगभग 1000 से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है। और भारत में भी इस वायरस को लेकर कहा जा रहा है कि ये वायरस आने लगा है। तो ऐसी खबर सामने आ रही है कि कोरोना वायरस एक गंभीर वायरस हो चुका है जो कहीं भी किसी को भी हो सकता है, इसलिए इस वायरस को भारत में ना घुसा घुसने दिया जाए, इसको लेकर भी कड़े इंतजाम किए गए हैं कि चीन से भारत कोई नहीं आ सकता। जिनको वायरस हुआ है वो एक जगह पर रहेंगे, उनको ज़्यादा जगह पर जाने की अनुमति नहीं है। तरह-तरह की चीज़ें आजमाई गई हैं जिससे इस वायरस से बचा जा सके। लेकिन जिसके दिमाग में ही वायरस घुस चुका हो तो उसका कैसे इलाज किया जा सकता है? जहां दिमागी तौर पर एक इंसान इतने हद तक गिर जाता है कि उसकी विचारधारा को लेकर उस पर ही सवाल खड़े हों और सोचा जाए कि क्या सोच रहे हैं आप, किस दिमाग से चल रहे हैं, क्या गंदगी भरी है आपके दिमाग में कि आपने कोरोना वायरस को किसी और वायरस से जोड़ दिया। क्या आपके ही दिमाग में वायरस है? मैं आपको बता दूं, मैं बात कर रही हूं एक शख्स की जिसने कोरोना वायरस को धार्मिक मुद्दों के साथ जोड़ा है और धार्मिक समुदाय के साथ जोड़ा है। सांप्रदायिकता का माहौल बिगाड़ने के लिए, माहौल बनाने के लिए वो यहाँ पर ऐसे बयान देता हुआ नजर आ रहा है। ये शख्स कहा जाता है कि सोशल मीडिया पर अपनी विचारधारा रखता है और अपनी विचारधारा रखने के चक्कर में इसने ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है जिसके जरिए कई नुकसान और कई लोगों के धर्म पर चोट पहुंचाते हुए वो यहाँ पर पेश हुआ है। दरअसल उसने अपने Twitter के जरिए लिखा है कि कोरोना वायरस से लगभग लोग मर रहे हैं, लेकिन कोरोना वायरस से भी एक खतरनाक वायरस है जिससे 20 करोड़ की आबादी और 20 करोड़ लोग इससे घायल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल उसका ट्वीट है कि भयंकर कोरोना वायरस से भी ज़्यादा खतरनाक है कुरान वायरस। भारत में 20 करोड़ों से भी अधिक संक्रमित है इस वायरस से। यहाँ पर उसने धर्म को मुद्दा बना दिया, कोरोना को कुरान से जोड़ दिया, एक धार्मिक किताब को उसने कोरोना वायरस से जोड़कर उनके धर्म को चोट पहुंचाया। यहाँ पर आपको यह भी बता दें कि वो शख्स यूपी के मुख्यमंत्री आवास के वहां पर, कार्यालय के वहां पर काम करता है और उसने ये ट्वीट किया है और ट्वीट करने के बाद वो अपनी सफाई में सिर्फ इतना बोलता है कि मेरा मतलब ये था कि मुस्लिम लोग जो हैं वो नॉनवेज ज़्यादा खाते हैं, इसलिए मैं ये कहना चाहता था कि आप लोग नॉनवेज ना खाएं। यानी कि इसका कुरान से क्या मतलब है? आप सीधे तौर पर दंगे कराने वाली खबरों को पेश करते हैं, आप सीधे तौर पर दंगे करने वाले ट्वीट को यहाँ सामने लाते हैं, आप माहौल बिगाड़ना चाहते हैं। एक तरह से आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ मुसलमान ही नॉनवेज खाते हैं, भारत में इतनी आबादी है, वो लोग भी नॉनवेज खाते हैं, तो क्या आप उनके सीधे धर्म पर पहुंच जाएंगे? क्या आप धर्म के आधार पर किसी को ये दिखाएंगे कि धर्म के आधार पर आपको वायरस होगा या धर्म के आधार पर आप भारत में नहीं रह सकते? यानी कि आप अपनी सोच पर विचार जरूर करें कि आप क्या सोच रहे हैं। और जिस तरीके से आपने ट्वीट किया है ये बेहद ही शर्मनाक और दंगे कराने वाला है और इन चीज़ों से बचना चाहिए। और जितनी जनता जागरूक है उस हिसाब से आपके इस ट्वीट से आपको ही नुकसान होगा, ना कि जनता को। अब इसके खिलाफ आप क्या बोलते हैं, क्योंकि बेहद ही बेकार ट्वीट था और जिस तरीके से इसने शब्द को जोड़ा है वो बेहद ही खतरनाक था। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.